malaika arora को कौन नहीं जानता। दोस्तों, malaika arora ने कही है आज एक ऐसी बात जिसे सुनकर शायद आप भी दंग रह जाएंगे। malaika ने कहा कि उम्र से लेकर कपड़ों सब पर होती हूं मैं ट्रोल। एक तलाकशुदा महिला को क्या दोबारा जिंदगी जीने का हक नहीं है? malaika arora को उनके कपड़ों, फिगर और उम्र को लेकर, अर्जुन से रिलेशनशिप को लेकर हर बात पर ट्रोल किया जाता है। एक इंटरव्यू में malaika ने बताया कि वो इन सब पर नेगेटिव कमेंट्स पर क्या सोचती हैं। दोस्तों, malaika arora जल्द ही अब ओटीटी पर डेब्यू कर रही हैं। उनका शो मूविंग विथ malaika 5 दिसंबर से रिलीज होगा। शो के लिए malaika अपने करीबियों के साथ काफ़ी एक्साइटेड हैं। शो के प्रीमियर से पहले malaika ने अपनी ज़िंदगी के बारे में बातचीत की। उन्होंने कहा कि उनको फैशन, उम्र, चॉइसेस सहित कई चीज़ों के लिए बुरी तरह ट्रोल किया जाता है। malaika ने बताया कि ये रियलिटी शो की तरह नहीं होगा, इसमें उनकी ज़िंदगी के कई रोचक और जुड़े पहलू दिखाए जाएंगे। malaika ने बताया कि शो ज़रा अलग है, रियलिटी शो की तरह नहीं है। 24 घंटे मुझ पर कैमरे नहीं रहेंगे, ये केवल मेरी ज़िंदगी के इंटरेस्टिंग पहलू रहेंगे। लोग कई चीज़ें जानना चाहते हैं कि जैसे मैं कैसे फिट रहती हूँ, मैं क्या खाती हूँ, मैं वर्कआउट कैसे करती हूँ वगैरह वगैरह। शो में कुछ चीज़ों पर बात नहीं की जाएगी। बताया उन्होंने कि मैंने पहले ही कहा है कि कुछ चीज़ों को सोचने के लिए वक्त चाहिए। उन्होंने बताया कि वो अपनी ज़िंदगी के बारे में वही बताएंगी जो वो बताना चाहती हैं। उसमें कुछ प्राइवेसी की लाइन भी होगी, जैसे कुछ चीज़ों पर वो बात नहीं करना चाहती, जबकि कुछ पर बात करना सहज होगा। जी हाँ, बता दें कि malaika ने कहा कि आजकल के ज़माने में लोग तलाकशुदा महिला, सिंगल मदर को बहुत नीची नज़रों से देखते हैं। लोग उन्हें उनके फैशन सेंस, उम्र, चॉइस, फैशन, प्यार, मोहब्बत, दोस्ती से भी ट्रोल करते हैं। वो ट्रोल से कभी प्रभावित नहीं होती। नेगेटिव कमेंट करने वालों ने उनकी जो छवि बनाई है, malaika उसे तोड़ना चाहती है। malaika ने यह भी कहा कि वो ट्रोलर्स से ज़रा भी नहीं डरती। malaika ने कहा कि अगर कोई उन्हें पंच करता है तो वो पलटकर इतना तेज़ पंच करती हैं कि वो कभी ठीक ही ना हो पाए। दोस्तों, क्या कहेंगे malaika की सोच के बारे में? आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।